मुख्यमंत्री Nitish Kumar के आवास पर परसों एक बड़ी बैठक का आयोजन किया गया था, जहां पर मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने बिहार में 4 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव और इसके अलावा 2025 के विधानसभा चुनाव को जीतने के लिए कई सारे महत्वपूर्ण विषयों पर चर्चा की। इस बैठक में एनडीए के सभी घटक दल शामिल थे। हालांकि पशुपति पारस की पार्टी राष्ट्रीय लोजपा ने इस बैठक से किनारा किया, लेकिन बाकी सभी नेता वहां पर मौजूद थे। चिराग पासवान वहां नहीं थे, लेकिन लोजपा रामविलास का प्रतिनिधित्व बिहार प्रदेश अध्यक्ष यानी कि लोजपा के बिहार प्रदेश अध्यक्ष राजू तिवारी कर रहे थे। सभी नेता की यहाँ पर मौजूदगी थी, तस्वीरें आप साफ तौर पर देख पाएंगे। लेकिन इस बैठक के बाद अब jp नड्डा bihar आ रहे हैं। jp नड्डा छठ पूजा के बहाने बिहार आएंगे और गंगा घाट पर अर्घ भी देंगे। मुख्यमंत्री Nitish Kumar के साथ jp नड्डा अर्घ देंगे और अब राजनीतिक गलियारे में हलचल तेज हो गई है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar बिहार में एक बड़ी बैठक का आयोजन करते हैं और उसके बाद jp नड्डा अचानक से एक खबर भिजवाते हैं कि हम बिहार आ रहे हैं। आखिर इस बैठक में ऐसा क्या हो गया? क्या मुख्यमंत्री Nitish Kumar की जो बैठक सीएम आवास पर रखी गई थी, जहां पर दोनों मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी, विजय सिन्हा, इसके अलावा जेडीयू के सभी वरिष्ठ नेता की मौजूदगी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे होंगे। गिरिराज सिंह बैठे हुए हैं। गिरिराज सिंह के अलावा भी कई और भी नेता वहां पर मौजूद हैं। गिरिराज सिंह, हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा से संतोष सुमन की यहाँ पर मौजूदगी है, उपेंद्र कुशवाहा भी आए हुए हैं। इसके अलावा उप मुख्यमंत्री हैं सम्राट चौधरी, विजय सिन्हा की मौजूदगी और खुद मुख्यमंत्री Nitish Kumar भी हैं। bjp के सांसद भी मौजूद हैं, bjp के दूसरे सांसद यहाँ पर हैं। बेसिकली मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने जब एनडीए की इस बैठक का आयोजन किया था तो इस बैठक में कई नेता मौजूद थे। bjp के सभी सांसदों को बुलाया गया था, सभी विधायकों को बुलाया गया था और जिला अध्यक्ष, प्रखंड अध्यक्ष, इन सभी नेता को बुलाया गया था। सभी पार्टी के ये सभी नेताओं को बुलाया गया था ताकि सामंजस्य स्थापित किया जा सके, समन्वय स्थापित किया जा सके। जेडीयू के सभी कार्यकर्ता bjp के सभी कार्यकर्ता के साथ एक मिलकर काम करें और मिशन 2025 को मुकम्मल बनाए। इस बैठक के तुरंत बाद jp नड्डा ने बिहार bjp के प्रदेश अध्यक्ष दिलीप जायसवाल को फोन घुमाया और कहा कि अब मैं बिहार आ रहा हूं। मुख्यमंत्री ने यह बैठक का आयोजन किया और उसके बाद jp नड्डा bihar आ रहे हैं। राजनीतिक गलियारे में हलचल तेज है कि आखिर jp नड्डा bihar क्यों आ रहे हैं। इस बैठक के बाद jp नड्डा दिलीप जायसवाल को फोन घुमाते हैं और कहते हैं कि मैं बिहार आ रहा हूं। jp नड्डा छठ पूजा के बहाने बिहार आएंगे।
लेकिन राजनीतिक गलियारे में ये सवाल उठ रहा है कि आखिर इस बैठक में हो क्या गया, इस बैठक में क्या ऐसा हुआ कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बैठक आयोजन किए जाने के तुरंत बाद bjp ने भी बैठक बुला ली। दिलीप जायसवाल ने भी उसी दिन बैठक किया। जैसे ही मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की एनडीए की बैठक खत्म हुई, उसके तुरंत बाद bjp के सभी कार्यकर्ता, सभी सांसद, विधायक, मंत्री, सभी लोगों को बुलाकर दिलीप जायसवाल यानी कि bjp के बिहार प्रदेश अध्यक्ष, इन्होंने एक बड़ी बैठक का आयोजन किया और उसके बाद नीतीश कुमार की बैठक के तुरंत बाद bjp की बैठक। कई संशय इस वक्त राजनीतिक गलियारे में है कि नीतीश कुमार की बैठक में आखिर ऐसा क्या हो गया कि bjp ने एक और बैठक बुला ली और अब अचानक से jp नड्डा का भी फोन आ जाता है, यानी कि bjp के राष्ट्रीय अध्यक्ष jp नड्डा ने फोन घुमाया और कहा कि मैं बिहार आ रहा हूं, छठ पूजा में आऊंगा, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ गंगा घाट पर अर्घ भी दूंगा। लेकिन सियासत में कुछ भी बिना वजह नहीं होता। भले ही छठ पूजा के बहाने jp नड्डा bihar आ रहे हों, लेकिन अंदर खाने की कुछ और ही खबर है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की बैठक के बाद आखिर क्या ऐसा हो गया कि bjp ने भी बैठक बुलाई और उसके बाद अब jp नड्डा bihar आ रहे हैं। हालांकि jp नड्डा जब bihar आएंगे तो वो छठ घाट जाएंगे, गंगा घाट पर अर्घ देंगे, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की वहां मौजूदगी होगी और इस दौरान क्या कुछ होगा ये हम आपको जरूर बताएंगे। लेकिन फिलहाल jp नड्डा bihar आ रहे हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार 2025 की जीत को मुकम्मल करने के लिए इस बड़ी बैठक का आयोजन करते हैं, जहां पर बताया गया कि एकता के साथ काम करना है। एनडीए घटक दल में जितने नेता हैं सभी एक दूसरे से समन्वय स्थापित करेंगे और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा जितना भी काम बिहार के लिए किया गया है, इस काम का प्रचार प्रसार भी करना है। इसके साथ साथ विपक्ष को कैसे जवाब दिया जाए, इस पर भी बातचीत हुई। लेकिन एनडीए की इस बैठक के बाद bjp ने भी कई सारे महत्वपूर्ण एजेंडे पर बातचीत की है। bjp कैसे काम करेगी? bjp एक ऐसी पार्टी है, देश की ऐसी पार्टी है जिसका मैनेजमेंट बहुत स्ट्रांग रहता है और bjp के काम करने का तरीका बाकी तमाम पार्टियों से बिल्कुल अलग है। bjp ने भी बैठक का आयोजन किया और उसके बाद bjp ने अपने सभी सांसद, विधायक, मंत्री, कुल मिलाकर सभी नेताओं को बताया कि आपको कैसे काम करना है। इसी बीच jp नड्डा का फोन आया। jp नड्डा ने कहा कि मैं बिहार आ रहा हूं, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से jp नड्डा की बातचीत होगी। हालांकि पिछली बार जब jp नड्डा bihar आए थे तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा था कि नड्डा बाबू हम इधर उधर चले गए नड्डा साहब, लेकिन अब नहीं जाएंगे।
पिछले दो बार हम इधर उधर चले गए थे, लेकिन अब एनडीए में रहेंगे, साथ मिलकर काम करेंगे और एक बार फिर से jp nadda bihar आएंगे। क्या कुछ होगा बिहार की सियासत में, सब कुछ हम आपको बताएंगे। देखते रहिएगा First Bihar Jharkhand.
नमस्कार, मैं रवि नारायण सिंह, RPIA प्रदेश अध्यक्ष, आप सभी को धनतेरस, दीपावली, छठ महापर्व, भाई दूज एवं चित्रगुप्त पूजा की ढेर सारी शुभकामनाएं देता हूं। आपका भाई, आपका बेटा रवि नारायण सिंह सदैव आपके साथ है और इस महापर्वों के महीने को भगवान आपके लिए बहुत ही आनंदमय बनाए, यही मंगल कामना करता हूं। प्रणाम।
26 वर्षों में 17,000 से अधिक डॉक्टर बना चुका बिहार एवं झारखंड के छात्रों एवं अभिभावकों के बीच सर्वाधिक विश्वसनीय एवं लोकप्रिय संस्थान गोल, नेशंस लीडिंग इंस्टीट्यूट। हमारा विश्वास गोल के साथ।
भारतीय जनता पार्टी का सदस्य बनने के लिए 8800002024 पर मिस्ड कॉल करें। निवेदक भारतीय जनता पार्टी बिहार।